Hello everyone friends, welcome back to my channel gaon ki housewife. Friends, आज मैं रीयूज़ करने वाली हूँ पुराने shopping bag का, जिसे कचरे में फेंकने के अलावा हमारे पास और कोई ऑप्शन नहीं होता है, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा फट चुके हैं, पुराने हैं, तो हमें इसका कोई काम नहीं है। तो हम सब लोग ऐसा करते हैं कि इसे फेंक ही देते हैं, लेकिन आज मैं इसका एक अमेजिंग रीयूज़ लेकर आई हूँ। तो सबसे पहले हमें एक shopping bag लेना है जिसकी चौड़ाई 15.5 इंचेस है और इसकी लंबाई भी हम उतनी ही ले लेंगे 15.5 इंच, और उसके बाद हम 0.5 इंच एक्स्ट्रा लेंगे। तो इस तरीके से हम 16 इंच लेंगे। अब इसी तरीके से हमें जगह जगह पे 16 इंच पे मार्क करके हमें इसे स्ट्रेट में मिला लेना है। तो इस तरीके से हम एक स्केल की मदद से इसे सीधी लाइन यहाँ पे ड्रॉ कर लेंगे। इसके बाद हमें इसे काटना नहीं है। अब जितने भी हमारे पास shopping bag हैं उसे हम इसके अंदर फिल कर देंगे। जो shopping bag जिस शेप में है हमें उसी शेप में इसके अंदर फिल कर देना है। हमें काट कर इसका कतरन नहीं बनाना है, सिर्फ हमें इसके अंदर फिल कर देना है और अच्छे से फिल करना है ताकि ये बिल्कुल टाइट रहे। तो जितने भी shopping bag हैं हम इसमें फिल कर दिए हैं। अब जहाँ पे ये जो हमने निशान लगाया था उस निशान को देखते हुए हमें जो एक्स्ट्रा है अंदर की तरफ इस तरीके से फोल्ड कर देना है और फोल्ड करने के बाद इसे इस तरीके से स्ट्रेट मिला देंगे और हम यहाँ पे सुई धागे से इसकी सिलाई करेंगे। तो हमें एक सुई और धागा लेना है और इस तरीके से रनिंग स्टिच करते हुए इसे हमें सिलना है। तो धीरे धीरे हम सिलते जाएंगे और ये पैक होता जाएगा। तो इसी तरीके से हम पूरे पर इसे पैक कर लेंगे। फ्रेंड्स, घर की चीज़ों को हम कबाड़ समझते हैं और बाहर से उसी कबाड़ को हम पैसे देकर ख़रीद कर लेकर आते हैं तो वो हमें अच्छा लगता है। तो मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं करती, घर की ही चीज़ों को एक नया लुक देने का कोशिश करती हूँ। तो ये देखिए इस तरीके से इतनी सिलाई हो चुकी है। अब इसी तरीके से हमें पूरे को सिल लेना है। तो सिलाई हमारी हो चुकी है और ये रेडी हो चुका है। हमने इसी के साइज़ का एक कवर भी रेडी किया है और इस कवर के अंदर हमें इसे धीरे धीरे अच्छे से फिल कर देना है। यहाँ पे हमने इसी के साइज़ का कवर रेडी किया है, तो इसीलिए हमें थोड़ा अच्छे से इसे देखकर फिल करना है क्योंकि ये बिल्कुल टाइट है, इसी के शेप का है। तो इस तरीके से पहले हम आगे की साइड का कवर लगाएंगे, उसके बाद देखिए इस तरीके से हम पीछे की साइड का लगाकर इसे अच्छे से सेट कर देंगे। तो देखिए हमारा प्यारा सा कुशन रेडी हो चुका है और बिल्कुल टाइट है, एकदम स्पंजी है और लाइट वेट भी है। और फ्रेंड्स, कोई कह नहीं सकता कि आपने इसे पुराने shopping bag से बनाया है, काफ़ी सुंदर लग रहा है दिखने में। फ्रेंड्स, जो मार्केट का कुशन होता है उसकी हालत कुछ दिनों में इस तरीके से हो जाती है कि वो लूज़ हो जाता है और टाइट खड़ा नहीं होता है एक जगह। लेकिन देखिए जो घर पे मैंने तैयार किया है वो काफ़ी टाइट है और एकदम स्पंजी है और इसका शेप देखिए बिल्कुल फिनिशिंग के साथ ये कितना अच्छा लग रहा है। और ये मार्केट वाला देखिए कैसा लूज़ हो गया है। तो फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आए होंगे। अगर पसंद आए तो इसे लाइक करें। Thank you.